प्रधान मंत्री किसान सम्मान निदी योजना क्या है और ये योजना किन किसानों के लिए फायदे मंद है, कौन-कौन इसका लाब ले सकता है या फिर लाब ले रहा है अगर कोई किसान इस योजना का लाब नहीं ले पा रहा है या फिर इसके बारे में नहीं जानता है तो कैसे वो रेजिस्टर करेगा और इस योजना का लाब ले पाएगा वो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से कम्प्लीट बात कर ले वाला हूँ तो अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मैं इसी तरह के वीडियोस पोस्ट करता रहता हूँ जो भी गौवर्मेंट वाली चीज़ें होती हैं एप्लिकेशन होता है कुछ योजना होती है कुछ अन्बॉक्सिंग होता है कुछ ट्रिक होता है ऐसे संबनते हैं तो आप चैनल क किसान सम्मा ने दी योजना क्या है और क्यों इसको लौंच किया गया था तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस योजना को क्यों लौंच किया गया था क्या ज़रुत पड़ी कि इस योजना को हमें इंट्रिड्यूस करना पड़ा 2019 में जब किसानों की कर्ज माफ करने की बात आई थी तो यह चीज़ सोचा गया कि अगर एक ही बार हम किसानों का कर्ज माफ कर देते हैं तो क्या अगली बार उन्हें फिर से कर्ज नहीं लेना पड़ेगा बिल्कुल लेना पड़ेगा तो एक हम स्थाई सलूशन निकालते हैं जिसके थ्रू जो है जो किसान है उनको रहत मिल पाए और कम से कम कर्ज लेने की वो कोसिस करें या फिर जो है वो कर्ज नहीं लें तो ऐसे में एक योजना चलाई गई जिस योजना को का नाम दिया गया PM किसान सम्मान ने दी योजना इस योजना में जो भी eligible या फिर जो भी योग्य किसान होते हैं उनको उनके खाते में 6,000 रुपए हर साल ट्रांसफर किया जा रहा है और जो ट्रांसफर करने का रेट है वो 2,000 रुपीज पर 4 मंथ पे किया जाता है यानि हर 4 महिने पे 2,000 रुपए इनको ट्रांसफर किया जाता है यानि तीन किस्तों में 6,000 रुपए इनको इनके डारेट खाते में ट्रांसफर किया जाता है जिससे इनको काफी रहात मिलती तो 2019 से यह सुविजा को इंट्रड्यूस कराया गया था और तब से हम इस इच का लाब ले रहे हैं अब तक जो है वह 5 किस्त किसानों को मिल चुका है अब छटी किस्त का इंतजार है क्योंकि अभी बैक टू बैक है नहीं लगातार उन्हें यह किस्त मिला है अप्रेल में अभ इस lockdown में जो किसान है वो अपना काम कर सके क्योंकि इस समय इंकम का सूर्स कहीं से भी नहीं है अब बात करते है कि PM किसान सम्मान ने दी योजना की eligibility क्या है कौन-कौन से ऐसे किसान है जो इस योजना का लाब ले पाएंगे तो सबसे पहले जो किसान इस फॉर्म को कोई नहीं होना चाहिए कोई टेक्स दाता नहीं होना चाहिए कि ऐसान है कि वो टेक्स पे कर रहा हो गौर्वर्मेंट जॉब कर रहा हो तो वो eligible नहीं हो सकता फिर जो उसके bank account का information है और जो आधार का information है वो बिल्कुल सेम होना चाहिए differences नहीं होने चाहिए उसमें तो ये सारी चीज़े अगर वो उसके पास है ये सारा दिस्ता वेच उसके पास है तो वो इस form को apply कर सकता है और इस योजना का लाब ले सकता है अब जो किसानों के लिए खुसकबरी ये है कि जो उनको 6000 रुपै चार महीने पे 2000 रुपै करके मिल के काम कर सकें आसानी से चलिए अब हम बात करते हैं कि किन किन किसानों को इस योजना का लाफ मिल रहा है वो कैसे चेक करेंगे कि वो इस criteria को पार कर चुके हैं कि नहीं कर चुके हैं उनको ये सुविदा मिल रही कि नहीं मिल रही है इसके लिए आपको इसके website पर जाना होग उनका सारा डेटेल निकल के आ जाएगा तो आप उसमें अपना नाम भी चेक कर सकते हो तो चलिए मैं आपको ले के चलते हूँ अपनी कंप्यूटर पे और वहाँ पे मैं आपको चेक करके बताऊंगा कि आप इस योजना का लाब आप ले रहें कि नहीं ले रहें और अगर अभी तक नहीं लिया है तो कैसे आप इसका लाब लेंगे कैसे रेजिटर करेंगे आप अगर फोन यूज करते हो तो फोन से भी आप रेजिटरेशन कर सकते हो इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूँगा अभी फिलाल मैं लेप्टॉप पे काम करना हूँ तो आप लेप्टॉप से भरो या फिर फोन पे भरो सारी सो विदाएं एक ही जैसे हैं अगर फोन से आपको भरना है तो आप गूगल क्रोम ओपन करके अब जो प्रोसीजर में यहां पे इस लैपटॉप या फिर पीसी पे अबलागी करना है वही चीज़ आपको वहां पे भी करना है तो सबसे पहले आपको जाना होगा गूगल क्रोम के सर्च बार पे और यहां पे आपको एंटर करना होगा pmkisan.gov.in एंटर करेंगे तो आपको इस टाप के इंटरफेस देखने को मिलेगा pmkisan.samband.nidhi का आपका वी portal यहां पर उपन हो जाएगा फिर आपको जाना होगा यहां पे फॉर्मर्स कॉर्नर पे यहां पे इतनी सारे लिस्ट आपको देखने को मिल रहे हैं मतलब अगर आपको इस योजना का लाप लेना है तो नया रेस्टेशन कैसे अप्लाई करेंगे वह मैं आपको बताऊंगा अभी तो यहां से करेंगे फिर यहां से अगर आधार कार्ड आपका फेल्योर हो गया है उसमें सम्मिट नहीं हो पाया तो यहां से आप चेक करोगे बेनफिसरी स्टेटस आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया है और तो कब तक क्या स्टेटस है आपके फॉर्म का आपके लिसिबिल जाते हैं बेनिफिसरी लिस्ट पे और देखते हैं कि हमारे गाउँ में कौन-कौन से ऐसे लोग हैं जो इस योजना का लाब ले रहे हैं और क्या उनमें मेरा नाम है की नहीं है ठीक है तो यहां पर step इंटरफीस देखने को मिला है तो आपको यह सारा data data fill करना है स्टेटस स्टेट डिस्टिक सब्स्टिक ब्लॉक एंड विलीज पे क्लिक करेंगे तो फिर यहां पे गेट रिपोर्ट आएगा फिर आपका आप उसमें अपना नाम देख लोगे या फिर अपने फैमिली का नाम देख लोगे जिसका भी देखना चाहरे हो आप तो एक रिपोर्ट पर क्लिक करने के बाद यह सारा लिस्ट निकल के आगया अब आप यहां पर देख पा रहे हों कि जो पीएम किसान सम्मान नेदी योजना है उसके अंतरगत जितने भी लोग आते हैं जो उसका फायदा ले रहे हैं उसका लाब उठा रहे हैं वो सभी नामों का यहां पर लिस्ट है यानि इनके अकाउंट में हर साल 6,000 रुपए जो गवर्मेंट वो पे कर रही है तो यहां पर आप देख सकते हो कि आपका नाम कहा है या फिर आपके फैमिली का नाम कहा है तो यह सारा इंफोर्मिशन यहां पर मिल गया है अब अगर आपनी PM किसान स पे आपको क्लिक करना है ठीक है और ध्यान रही है कि मैंने बताया है कि उसी का आप फॉर्म भरोगे जिसके नाम पे जमीन जो है वो दो हैक्तेर से कम हो ठीक है दो हैक्तेर जमीन होने चाहिए यहां पर उनका जो है अधार कार्ट डालना खिर यहनपर यहां पे क्या आपको कि record not found with given details तो आपको यहां पर okay कर देना है क्योंकि आपको register करना है यहां पर अब do you want to register on PM किसान portal यह of course तो आपको यहां पर yes कर देना है अब यहां भी open होके आगे registration form यहां पर आपको सारा data भरना है तो इसमें first में आपको state डालना है आपके state से belong कर रहे हो तो मैं यहां पर डालता हूँ यूपी उत्रप्रदेश वैसे आपको इसमें भरना है फिर यहां पर डिस्टिक पर आप क्लिक करोगे सब डिस्टिक में आपको block पर आपको क्लिक करना है गाओ कोंसा है विलेज फिर यहां पर आपको former name नाम जो भी है आप नाम डाल दो इसमें gender category फिर यहां पर फॉर्मर टाइप आपके इस टाइप के फॉर्मर हो मतलब दो हेक्टेयर स्वन से टू हेक्टेयर के बीच में पर यहां पर यहां पर और यहां पर बेंक नाम डालना है फिर यहां पर आपको सुनांड नमर डालना भी आपको सब्मस क्रेंट Weid यह कोई जरूरी नहीं है, mandatory नहीं है कि आप इसे बरो, तो आप इसे छोड़ सकते हो, फिर यहाँ पर आपको ownership का details बरना है, कि आप की जमीन है, वो कितना है, उसका details आपको यहाँ पर देना है, यहाँ पर देख पा रहे हो, कि यहाँ पर खाता नंबर चाहिए, फिर यहाँ प कितने hectare आपकी जमीन है, वो यहाँ पर एंटर करना है, अब यह data आप कहां से लेक्या होगे, इसके लिए आप बगल में एक tab खोलो, और यहाँ पर आप सर्च कर लो, यह भूलिक, जो आप सर्च करोगे, फिर यहाँ पर first option नहीं, यहाँ पर first link आपको क्लिक करना है, क्लिक अब यहाँ पर तैसील चुलना है, तैसील अप्ता अंगंच, फिर आप आप को गाउं चुलना है, यहाँ पर गाउं का नाम यहाँ पर पैर लेट रपर भरो गाउं का, तो यह हो गया, कि for kalitin, ठीक है, अब यहाँ पर क्या करना आपको, कैसे आप सर्च करना चाहते हो, कि फिर नमांतर दिनांग से खोजे हैं आप यहां पे खातेदार के नाम से खोज होगे तो ज्यादा सही रहेगा क्योंकि यहां से आपको डिटेल सारा मिल जाएगा जो भी आप गवाँ जितने लोग होंगे उस नाम से तो मैं यहां पे जो है कुछ नाम एंटर करता हूँ तो अब यहां से मैं इतना खोजे पर क्लिक करता हूँ फिर देखता हूँ जो भी आप यहां पर देख सकते हो कि आपके फैमली का कोई नाम यहां पर मैच कर रहा है तो आप वो नाम देख सकते हो यहां पर तो यह मैंने सलट के लिए कि यहां पर रामधारी फिर मैंने इस पर खी lleva है अब यहाँ पे क्या करेंगे हम उद्धर रण देखेंगे उसका क्लिक करेंगे अब यहाँ पे आपको यहाँ पे CODE डालना है इस CODE को डालते ही सार डेटेल आपके सामने होगा और फिर आप इसपर क्लिक कर तब सीचे कर पाओगी आपको अерб empieza पर देख पार हो कि यह जो खसरा है, वो खाता का वीवरड है, वो निकल चुका है, आप यहां पथ अपनी family का details दे सकते हो, कि जो जो नाम है वो दे सकते हो, यहां पर आप देखो, खसरा संख्या यहां पर 89 है, आपका जो चेतरफल है, वो कितना है कि .1980 है और यहां पे आपका खाता संखया इतना है तो अब क्या करना है कि हमें यह data चाहिए खाता संखया चाहिए फिर यहां पे छैतरफल चाहिए थितना hectare में यह और यह हो गया आपका खस्रसंखया तो यह 3 जो है आप note कर लो note करने के बार जो है आपको अपने former में enter कर देना है तो यहां पर Fत Hand Phi enter करोगे तो Fた Şanghya यह हो जाएगा अपका 00269 जो भी हो एंटर कर देना है यहां पर खस्रा-Sanghya 89 हो गया और यहां पर जो एरिया है वो कितना है तो एरिया यहांपे इतना इश्को कॉपी कर लूगे यह फिर लिखे डांके आप यहां पर बढ़ दोगी, फिर आपको करना है यहां पर, ठीक है, और इतना आपने कर दिया, अब और भी details है, तो और details आपको भरने के लिए फिर यहां पर add पर click करोगे, तो और details मिल जाएगा, ठीक है, तो जितने लोग होगी, उतने लोग apply कर सकते हैं अपने जमीन के ल जाएगा और complete होने के बाद आप इस योजना का लाब ले पाओगे, status जानने के लिए कि आपका जो form है, उसका status क्या है, इसके नहीं है, जब आप form और पर click करेंगे, तो beneficiary status पे आप देखेंगे, ठीक है, तो यहां से आपका पूरा information निकल जाएगा, जब आप इस पर click करो पाओगे कि आपका जो form का status है, वो कहां तक है, और कब तक आप beneficiary list में अपाओगे और इस योजना का लाब ले पाओगे, फिर यहां पे अगर आधार में कोई failure आता है, कोई issue आता है, तो यहां से आप edit आधार failure record पे आप click कर पाओगे, वहां से शाड़ डेट आपको मिल जाएगा, यहां पर click करके देखते हैं क्या status हमें देखने को मिलता है, यहां पे आधार number अपने डालना है और यहां पे capture code डालना है, तो फिर आप यहां पे search करने के बाद आप देख पाओगे, क्या issue है आपके form में, उसे आप दुबार से सही कर पाओगे, तो I hope आपको य चीजे clear हो गए होंगी, फिर भी आप इससे संबंदित कोई भी question comment section में comment करके पोच सकते हैं, मैं WhatsApp नमबर भी नीचे description में देदिया हूँ, वहां से भी आप मुझे WhatsApp पे contact कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी help करने कोशिस करूँगा, तो इसी तर के वीडियो के लिए चैनल को सब सबस्क्राइब